आप सभी प्रिय दर्शकों का इस नए वीडियो पर स्वागत है। आइए चलकर हम जानें IGL Indraprastha gas limited के बारे में। जी हाँ, ये भारत की number one gas service provider है जो compressed natural gas which is called CNG और piped natural gas which is called PNG की डिस्ट्रीब्यूटर है। आपको पहले थोड़ा इसकी History के बता, बारे में बता देते हैं। इसकी स्थापना उन्नीस सौ अट्ठानवे में हुई थी, जो कि गेल से डिस्ट्रीब्यूट कर दी गई थी एनसीआर रीजन के लिए। तो Delhi का जितना भी हमारा एनसीआर का रीजन है उसमें एक सेपरेट यूनिट बनाई गई, उसको Indraprastha Gas LIMITED के नाम से कहा गया। ये स्पेसिफिकली डोमेस्टिक ट्रांसपोर्ट और कमर्शियल व्हीकल के लिए कंप्रेस्ड गैस प्रोवाइड करती है। Delhi में आपको शायद पता ही होगा, अगर आप Delhi में रहते हैं तो 2000 के आसपास या 2000 के आसपास बहुत ज़्यादा पॉल्यूशन थी। अगर आप एक घंटे के लिए Delhi में बाहर रह जाएं तो आपका घर पे आने के बाद आपका फेस पूरा ब्लैक हो जाएगा और आप जिससे भी टॉवल से क्लीन करेंगे वो बहुत ज़्यादा ब्लैक हो जाता था। पर जब से ये CNG इनकॉर्पोरेट हुई है और गवर्नमेंट ने सारी उनकी डीटीसी बसेस को मैंडेटरी कर दिया था, उसके बाद उन्होंने थ्री व्हीलर्स को मैंडेटरी कर दिया था और उसके बाद अब काफी सारे कार्स भी आ गए हैं जो मैंडेटरी हो गए हैं इसको चलाने के लिए। तो इस सब के चलते हुए से इंडिया में Delhi का पर्टिकुलरली सिटी का पॉल्यूशन बहुत कम हो गया है। अब जरा हम इसकी करंट मार्केट प्राइस की बात करें, फ्राइडे को क्लोज होते हुए ये चार सौ सात रुपए पर बंद हुआ है। एनएसई और बीएसई दोनों पर लिस्टेड है। थोड़ी और बात करते हैं CNG. जो CNG है वो इफेक्टिवली नेचुरल गैस है जो कि हाइड्रोकार्बन मेनली मीथेन से बनी होती है और ये ऑटोमोबाइल के फ्यूल में यूज की जाती है। इससे एडवांटेज ये मिलता है कि रेजिडुअल कार्बन बहुत कम होता है इसमें, क्योंकि हाइड्रोकार्बन की हाइड्रो हाइड्रोजन की मात्रा ज्यादा होती है तो कार्बन कम होने की वजह से ब्लैकनेस जो होती है, जो पॉल्यूशन जो होता है, कार्बन ग्रेडेड पॉल्यूशन जो होता है वो कम प्रोड्यूस होता है। एक तो ये एडवांटेज है इसका। दूसरा एडवांटेज ये है कि ये एनवायरमेंट फ्रेंडली है। जब आपका पोल्यूशन कम होगा तो सब्स्टिट्यूट बहुत कम निकलेंगे बाहर, ताकि बच्चे और एनवायरमेंट और पेड़ पौधे उसको आराम से सहन कर सकते हैं जितना पॉल्यूशन निकलता है। और तीसरा, ये पॉकेट फ्रेंडली भी है। जी हाँ, अगर आपके एक Delhi से आपको नैनीताल की ट्रिप लगानी है तो हो सकता है आपका पेट्रोल का खर्च करीब करीब चार हजार रुपया है, पर अगर आप CNG पे जाएंगे तो आप एक हजार रुपए में काम कर सकते हैं। तो इसका बहुत फर्क पड़ता है, आप समझिए इस बात को। तो पब्लिक को भी ये बहुत अच्छा बेनिफिशियल है, एनवायरमेंट के लिए भी बहुत अच्छा है और ये कमर्शियल पर्पस के लिए भी बहुत अच्छा है। तो इस सब के चलते हुए इस कंपनी की बहुत ज्यादा डिमांड थी। आज हम बात करेंगे यहाँ पे फंडामेंटल एनालिसिस IGL का। हम इसको बाय कर सकते हैं कि सेल कर सकते हैं, क्या ऑप्शन है हमारे पास में। हम पूरा डिटेल में इसका टेक्निकल एनालिसिस करके आपको रिजल्ट कंक्लूड करेंगे। चैनल पर बने रहिएगा। तो अगर हम सबसे पहले इसकी मार्केट कैप की बात करें, इसकी करंट मार्केट कैप है 28,000 करोड़।
जी हाँ, 28,000 करोड़, कोई छोटी कंपनी नहीं है और ये रीजनेबली वैल्यूड है at this point in time. इसका प्राइस हायर भी गया था, उसके बाद लोअर भी गया है, तो हम सब डिटेल बात करेंगे। रीजनेबली वैल्यूड है तो यहाँ पे ऑपरेटर्स का कोई इतना ज्यादा गेम चलाने की दिक्कत नहीं है। और इसका डिविडेंड जो है 140% है। इसकी अगर फेस वैल्यू देखी जाए तो दो रुपए की है, तो उसके हिसाब से ये 140% अपना डिविडेंड देते हैं। Dividend yield workout to be 0.69। तो अगर हम बात करें अब इसके चार्ट की, हम वीकली चार्ट पर अगर देखें तो पिछले चार महीने से ये एक कंसोलिडेशन अपवर्ड जोन में चल रहा है। जी हाँ, ये अपवर्ड जोन में चल रहा है और ट्रायंगल अगर आप देखें जो, जो इसने चैनल बनाया है वो बहुत ही रीजनेबल लेवल पे उसने अपवर्ड मोमेंटम दिखाया है। हम इसके बारे में डिटेल में बात करेंगे, स्पेशली जहां पे कंसोलिडेशन किया था उसने और जहां पे उसने वॉल्यूम इंक्रीज शुरू हुआ है इसमें। तो अगर आप देखें अब यहाँ पे, सबसे पहले आपको बताना चाहूंगा कि ये जो फेज मैंने दिखाया है पिछले दो महीने से पुराना, उसमें ये बहुत अच्छा कंसोलिडेशन किया इसने और वहां से फिर ब्रेकआउट हुआ। जी हाँ, उसके बाद अगर हम बात करें यहाँ पे जो वॉल्यूम आया है, वो वॉल्यूम देखिए, वॉल्यूम भी रीजनेबली एक्सपेक्टेड था यहाँ से ऊपर जाने के लिए, तो बहुत अच्छा ब्रेकआउट दिया था विद वॉल्यूम्स पुराने कंपैरिजन में। अब अगर दोस्तों अगर आपको वीडियो अच्छा लगा तो प्लीज लाइक कीजिएगा, टीम को बहुत मेहनत लगती है वीडियो बनाने के लिए, आप एक छोटा सा लाइक करेंगे हमारे को बहुत प्रोत्साहन मिलेगा। Please consult your financial adviser before investing and trading. अब हम अगर PNG की बात करें जो कि इनका दूसरा प्रोडक्ट है, पाइप्ड नेचुरल गैस। जी हाँ, ये बेसिकली आपके घर में कुकिंग के लिए डायरेक्ट पाइप के थ्रू गैस भेजी जाती है, जिसके चलते हुए आपको सिलेंडर की रिक्वेस्ट नहीं करनी पड़ती है, सिलेंडर की डिलीवरी नहीं करनी पड़ती है और आपको सिलेंडर का एग्जॉस्शन का भी खतरा से बच जाता है। तो ये आपके होम फ्रेंडली भी है और पॉकेट फ्रेंडली भी है, क्योंकि आपका इसका सप्लाई चार्जेस नहीं लगते हैं। इसमें जो डिलीवरी की डिलीवरी होती है, सिलेंडर की डिलीवरी होती है, उसके सप्लाई चार्जेस इसमें नहीं होते हैं। एक बार आपने मीटर स्टार्ट कर दिया तो उसके बाद आपको मीटर के थ्रू रीडिंग से पे करना है। तो बहुत ही अच्छा सुविधा है सबके लिए। आगे हम फिर बात करते हैं अपने वीकली चार्ट पे। तो इसका जो कल का प्राइस है, जो फ्राइडे का प्राइस है, वो चार सौ सात रुपए पे बंद हुआ है। अब यहाँ पे आप इस स्पेसिफिक एंट्री को देखिए जरा, जो हमने करीब करीब नवंबर में लास्ट ईयर बनाई थी, तो यहाँ पे इसने बहुत अच्छा प्राइस अप मूवमेंट दिखाया कंसोलिडेशन के जोन के बाद। और वॉल्यूम को भी आप जरा ध्यान से देखिएगा, यहाँ पे वॉल्यूम भी पिछले कंसोलिडेशन से काफी अच्छा रिलेटिवली रहा। तो इसको, इसके चलते हुए इसमें काफी अच्छा ग्रोथ आउटलुक आने की उम्मीद है अभी यहाँ पे। अगर आप और बात करें तो इनके पास काफी सारे नेचुरल गैस के इन्होंने अपने डेडिकेटेड पंप बनाए हुए हैं, जिसके चलते हुए आप आराम से जाके अपने व्हीकल को कहीं पे भी फ्यूल इंक्रीज करा सकते हैं। इनके प्रोजेक्ट भी चल रहे हैं अलग-अलग लोकेशंस पे। अगर आप एनसीआर की बात करें तो ये गाजियाबाद में एक्सपेंड कर रहे हैं, हापुड़ में है इनका स्टेशन, मुजफ्फरनगर में इनका है इनका स्टेशन, शामली में है, मेरठ में है, कानपुर तक में है इनका स्टेशन। अगर आप गुड़गांव में बात करें तो रेवड़ी में है, रेवाड़ी गुड़गांव में है, करनाल में है और राजस्थान में भी है इनके सेंटर अजमेर के आसपास। तो बहुत बहुत जगह इनका डिस्ट्रीब्यूशन है यहाँ पे अपने सेंटर्स को लेकर।
अब आगे हम डेली चार्ट पर इसका एनालिसिस करते हैं और वहां पे हमने फिबोनाची रिट्रेसमेंट आपके लिए बनाया है। अगर आप देखें तो बहुत ही प्यारा इसने आउटब्रेक दिया है इनिशियल लेवल से कोरोना के खत्म होने के बाद, और उसके बाद में इसने एक रिट्रेसमेंट दिया है जो कि एक हेल्दी साइन होता है एक स्टॉक के लिए। वो रिट्रेसमेंट करता है तो बहुत अच्छा साइन माना जाता है स्टॉक के लिए। इसका एक लॉन्ग टर्म सपोर्ट जो हमें दिख रहा है वो 376 पर है और अभी ये 407 के लेवल पे ट्रेड कर रहा है। हम एक स्पेशल बात बताएंगे इसके पिछले एक हफ्ते की ट्रेडिंग की ताकि आपको समझ में आए। पर उससे पहले अगर आप देखें यहाँ पे जून के महीने में, मई आखिर में जून के महीने में इसने एक बहुत ज्यादा वॉल्यूम के साथ ट्रेड किया और एक इफेक्टिवली एक विदाउट बॉडी की एक बहुत लंबी विक्स वाली कैंडल बनाई। इसका क्या मतलब है कि यहाँ पे कोई डिसीजन नहीं हो पाया, ना बुल्स के बीच में ना बायर्स के बीच में कोई फाइनल कंक्लूजन नहीं निकल पाया। और उसके बाद से अगर आप देखें तो इसका वॉल्यूम बढ़ गया, जिसके चलते हुए ये बहुत ही अच्छा आउटब्रेक साइन माना जाता है पॉजिटिव डायरेक्शन के लिए। इनका विजन स्टेटमेंट है कि ये इंडिया को क्लीन एनर्जी सॉल्यूशन प्रोवाइड करना चाहते हैं और अपने कस्टमर को एक सेंटर बना के उसके थ्रू इनोवेशन को लीड करते हैं, और जो कि इनका रिजल्ट्स दिखाई दे रहा है इनकी कंपनी में। अब अगर हमने जो वॉल्यूम की बात की, हम यहाँ पे बात करते हैं लास्ट एक हफ्ते का। आप देखिए जरा प्राइस कैसे हुआ। ट्यूसडे को प्राइस बहुत ज्यादा गिरा, ट्यूसडे को करीब करीब इसका प्राइस तीस रुपए गिर गया। उसके बाद वेडनेसडे, थर्सडे, फ्राइडे इसने स्मॉलर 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 बार्स बनाई। अब वही अगर आप वॉल्यूम को भी देखेंगे तो वॉल्यूम पे एक बार नजर डालिए आप यहाँ पर में, तो वॉल्यूम पे देखिए जो ट्यूसडे को वॉल्यूम था बहुत ज्यादा था, उसके बाद सब्सिक्वेंटली वॉल्यूम कम होता चला गया। तो अब यहाँ पे इसका मतलब क्या है, ये इसका एक सपोर्ट है 407 का, 50% रिट्रेसमेंट है फिबोनाची का और 38% रिट्रेसमेंट है 376 का। इससे लग क्या रहा है कि अभी मार्केट में इसकी पॉजिटिव मोमेंटम आने की ज्यादा चांस है 50% रिट्रेसमेंट से, और इसके चलते हुए हमारी रिकमेंडेशन है आप इसको बाय कर सकते हैं। जी हाँ, प्राइस इसका आप 390 से लेके 400 की रेंज में, कुछ प्राइस आप करंट मार्केट प्राइस में भी ले सकते हैं, कुछ प्राइस आप 390 के आसपास अपना रख सकते हैं। इसका 376 पे बहुत स्ट्रॉन्ग सपोर्ट है और अगर ये नीचे आता है तो आप और प्राइस इसका परचेज कर सकते हैं। पर जो इनिशियल रिकमेंडेशन है 390 से 407 के बीच आप क्वांटिटीज की स्टैगर्ड मैनर में खरीद सकते हैं। इनकी customer social responsibility, corporate social responsibility CSR policy के बारे में थोड़ा बताते हैं। ये लोग बच्चों को खाने के लिए सुविधा, सुविधा प्राप्त करते हैं, उनके बच्चों को पढ़ाई करवाते हैं और अपने एम्प्लॉयज को उनके वर्किंग आवर्स में को सोसाइटी को क्लीननेस के लिए, बच्चों को पढ़ाने के लिए, कंप्यूटर एजुकेशन देने के लिए भेजा जाता है। तो काफी सोशल रिस्पॉन्सिबल ऑर्गेनाइजेशन है।
इसका टारगेट प्राइस, अगर हम इसके टारगेट की बात करें तो साढ़े चार सौ का इसका टारगेट है हमारा तीन महीने के रेंज में, और अगर आप लॉन्ग टर्म की इसकी होराइजन देख रहे हैं तो साढ़े पांच सौ का टारगेट हम देंगे एक साल के रेंज में। जी हाँ, आपने सही सुना, साढ़े चार सौ तीन महीने के लिए और साढ़े पांच सौ एक साल का इसका रेंज रहेगा। Strongly recommended. Thanks for watching. और अगर आपको दोस्तों अच्छा लगा तो कृपया एक छोटा सा लाइक कर दीजिएगा। चैनल को सब्सक्राइब करने के लिए धन्यवाद।